दोस्तों हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को भी क्लिक करें।
Honor ने अपना इवेंट रखा है वेलेंसिया में 20 तारीख को। Honor 20 सीरीज के 5 या 4 6 जितने भी फोन्स हैं, जो फोन्स हैं, लेकिन उसके पहले मलेशिया में Honor 20 Lite जो है दोस्तों ये आ गया है मार्केट में, लॉन्च हो गया वहाँ पे। इसकी प्राइस जो है इंडियन करेंसी के हिसाब से ठीक ठाक लग रही है मुझे। एंड प्रोसेसर उनके पास खाली 710 का ये मिड रेंज के लिए अभी के टाइम पे। देखते हैं, स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूंगा और आप बताइए कि आपको कैसा लगता है उस प्राइस के हिसाब से स्मार्टफोन बिकेगा या नहीं अगर इंडिया में लॉन्च होता है तो। चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, नहीं पसंद आया डिसलाइक करना, मुझे बताना क्यों नहीं पसंद आया। Let's get started. जैसे मैंने कहा कि Honor के 4-5 फोन वेलेंसिया में 20 तारीख को लॉन्च होने वाले हैं, उसके बाद ये इंडिया में अगले 3-4 दिन में, शायद उसी दिन आए, शायद 3-4 दिन बाद आए, वो देखने वाली बात होगी। लेकिन Honor 20 Lite जो उसका सबसे छोटा वाला वेरिएंट है वो ऑलरेडी मलेशिया में लॉन्च हो गया। इसकी प्राइस अगर इंडियन करेंसी के हिसाब से कन्वर्ट करोगे तो 4 GB 64 GB वाला वेरिएंट है दोस्तों, वो 16,000 में आ रहा है एंड 15,700 के आसपास। एंड उस प्राइस के हिसाब से देखोगे तो मुझे थोड़ा सा कॉस्टली लगा। कुछ चीज़ें हैं अच्छी, ये नहीं कह रहा हूँ खराब है, लेकिन किरीन 710 का प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 660 या 670 के आसपास समझ लो, वैसा ही है। एंड क्या कहें, 710 का प्रोसेसर है, ठीक ठाक काम कर लेता है। स्पेसिफिकेशन की शुरुआत अगर डिस्प्ले डिजाइन से करें दोस्तों तो इसमें 6.3 इंच का आपको फुल HD plus का IPS LCD का पैनल मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन 1080 × 2340 का 19.5:9 का एस्पेक्ट रेशियो है। 85% के आसपास स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। 415 का इसका पिक्सल डेंसिटी है। एंड उसके बाद बाकी सारी चीज़ें अच्छी हैं। रियर साइड पे आपको ग्रेडियंट शेड मिल जाएगा जो कि पॉलीकार्बोनेट है। ट्रिपल रियर कैमरा है, अच्छा है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया हुआ है रियर साइड पे, अंडर डिस्प्ले नहीं है, LCD panel है तो कहाँ फिंगरप्रिंट स्कैनर आएगा। बाकी सारी चीज़ें ठीक है, देखने में स्मार्टफोन सच में अच्छा लगता है, बट यही प्रॉब्लम है जो आगे बताने वाला हूँ। जैसे मैंने कहा कि किरीन 710 के प्रोसेसर के साथ आता है जो कि 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, ऑक्टा कोर है, अच्छा प्रोसेसर, लेकिन एक ही प्रोसेसर सारे स्मार्टफोन में यूज़ करना है। जैसे पहले 659 यूज़ करते थे, अब 710 का ज़माना है, क्योंकि Honor का खुद का प्रोसेसर है और इसके अलावा उनके पास और कोई मिड रेंज में है नहीं, तो अगला जब निकालेंगे कुछ नया तो उस पर काम करेंगे वो लोग। तो उस हिसाब से अगर अभी देखोगे तो ठीक ठाक प्रोसेसर है, बहुत अच्छा नहीं कह सकते आप उसको। जैसे मैंने कहा ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, 8 कोर्स है, 4 कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है, कोर्टेक्स A73 वाले कोर्स हैं। बाकी 4 कोर कोर्टेक्स A53 वाले कोर्स हैं जो कि 1.7 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है। माली G51 MP4 के साथ आता है जो कि गेमिंग ग्राफिक्स ठीक ठाक है, आप एड्रीनो 509 के हिसाब से समझ सकते हो, वही है उतना ही 636 वाला, ठीक है, चल जाएगा काम। उसके बाद एंड्रॉइड 9 पाई के आप ऊपर आता है जो कि EMUI 9 पे बेस्ड है, तो ठीक है, वो भी अच्छा है, प्रॉब्लम नहीं है वहाँ पे। लेकिन प्रोसेसर मुझे प्राइस के हिसाब से अगर 16,000 तक आता है तो उस हिसाब से थोड़ा सा वीक लग रहा है अब, क्योंकि बहुत सारे पहले भी स्मार्टफोन इसके आ चुके हैं। इवन Honor 10 Lite जो था वो भी इसी पे ही आया था।
आगे क्या कह सकते हो। तो ठीक है, प्रोसेसर ठीक ठाक है, प्रोसेसर का प्रॉब्लम नहीं है। कैमरा अच्छा दिया हुआ है, ट्रिपल कैमरा है इसमें रियर साइड पे, 24 + 8 + 2 मेगापिक्सल का, 24 मेगापिक्सल वाला प्राइमरी सेंसर, इसका अपर्चर f1.7 का है। Then उसके बाद 8 मेगापिक्सल वाला अल्ट्रा वाइड सेंसर है, इससे 120 डिग्री तक के फोटोग्राफी कर सकते हो। 2 मेगापिक्सल वाला डेप्थ सेंसर है एंड बाकी सारी चीज़ें ठीक है। 4K video recording नहीं कर सकते, वो मुझे थोड़ा बुरा लगा। अभी एक्चुअली श्योरिटी नहीं है क्योंकि अभी सारे स्पेसिफिकेशन जो है उससे पता चला कि 4K video recording नहीं कर सकते अभी। अगर कर सकते हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि अभी तक जितना पता चला इन्फो उससे ये पता चला है कि अभी तक 4K नहीं कर सकते। 32 मेगापिक्सल वाला फ्रंट कैमरा है, f2.0 का अपर्चर है, वहां से 1080 रेजोल्यूशन में वीडियो निकाल सकते हो। तो बुके पैनरो में बाकी सब कुछ अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। रियर साइड पे आपको सिंगल कलर फ्लैश मिलेगा, फ्रंट साइड पे नहीं है। तो कैमराज ओवरऑल अगर आप देखोगे तो उस प्राइस के हिसाब से अच्छे हैं, खाली 4K video recording नहीं कर सकते, बाकी कौन करता भी है, मैं खुद 1080 वाले करता हूँ, तो 4K video recording नहीं है उस हिसाब से। अगर हो, मैं ये नहीं कर रहा हूँ नहीं है, सॉरी, अगर हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, क्योंकि अभी तक कोई ऐसा इन्फो आया नहीं कि उसमें 4K video recording है या नहीं। 3400 mAh की बैटरी है, USB 2.0 के पोर्ट के साथ आता है, 10 वाट का चार्जर मिलता है वही नॉर्मल वाला। तो बैटरी डिपार्टमेंट में भी उतना खास नहीं है, प्राइस जितना पे कर रहे हो इससे अच्छा Redmi Note 7 Pro ले लो, अरे Realme 3 Pro भूल गया मैं, इससे अच्छा स्पेसिफिकेशन है बैटरी से लेके सब कुछ, तो वो स्मार्टफोन ज़्यादा बेटर होंगे as compare to this one. लेकिन सच में ठीक ठाक है, अगर आप Honor के फैन हो तो ठीक ठाक बैटरी भी दिया हुआ है दोस्तों। सेंसर सारे मिल जाएंगे, सेंसर्स में कोई इशू नहीं है, एम्बिएंट लाइट सेंसर से लेके एक्सेलेरोमीटर तक, जायरोस्कोप, कंपास सब कुछ है। फिंगरप्रिंट स्कैनर रियर साइड पे, फेस अनलॉक काम करता है अच्छी तरह, तो बाकी सारे सेंसर्स में कोई इशू होने वाला नहीं है। Huawei में जायरोस्कोप का इशू होता है, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ है, कोई इशू प्रॉब्लम नहीं है। मलेशिया में लॉन्च हुआ है दोस्तों डेडिकेटेड स्लॉट के साथ, और 4 GB 64 GB वाला वेरिएंट जो है उसका प्राइस अगर इंडियन करेंसी के हिसाब से कन्वर्ट करोगे तो 15,900 800 के हिसाब से आता है, यही प्राइस है। एंड इस प्राइस में अगर इंडिया में आया तो मुझे नहीं लगता कि उतना रिस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि बाकी सारे स्पेसिफिकेशन देखो और दूसरे स्मार्टफोन्स की तरफ देखो तो इवन सैमसंग भी इससे अच्छे स्पेसिफिकेशन देता है एक बड़े नाम के साथ। तो Honor को काम करना पड़ेगा, सच में कहूँ तो स्मार्टफोन ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं कह सकता मैं। Honor पहले अच्छे काम करता था लेकिन अब उतने अच्छे काम नहीं कर रहा है। कैसा लगा स्मार्टफोन जरूर बताइए, पसंद आया तो लाइक कमेंट और शेयर कर दीजिए, नहीं पसंद आया डिसलाइक कीजिए, मुझे बताइए कि नहीं पसंद आया। और भी बहुत सारे वीडियोस हैं, उन्हें चेक कर सकते हो। पसंद आया अगर वीडियो तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए क्या चीज़ पसंद आई इसके अंदर, मुझे उतना नहीं जमा खास स्मार्टफोन की बात करें तो। और सपोर्ट भी कर सकते हो, सपोर्ट करने के लिए कुछ खास नहीं करना है, साइड में देखो बैक टाइम है जिस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नीचे सब्सक्राइब बटन है वहाँ पर भी क्लिक कर सकते हो, बेल आइकन को दबा देना ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।